नमस्कार, मेरा नाम है Roopa Budhiraja. मैं tarot card reader, vastu expert, numerologist और एस्ट्रोलॉजर हूँ। बात करते हैं आज का दिन यानी कि 15 जून का 12 के 12 राशियों के लिए कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम हमारी मेष राशि की। मेष राशि वालों की बात करें तो देखिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि मानसिक तौर पर आप काफ़ी रिलैक्स और शांति फील कर रहे हैं, क्योंकि व्यायाम कर रहे हैं और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है आज का दिन आपका व्यायाम में जा रहा है, एक्सरसाइज में जा रहा है और काफ़ी मन से शांत है। तो बस कोई ज़्यादा एक्टिविटी आज का दिन आप नहीं कर रहे, लेकिन रिलैक्स फील कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा दिन आज का आपका। बात करते हैं वृषभ राशि की। आपके लिए काम, मुझे ऐसा लग रहा है कोई काम आता हुआ नजर आ रहा है। इतने दिन से आप वेट कर रहे थे ना कि मैं क्या करूं, अपने काम में, हॉबीज़ में, चीज़ों में टाइम स्पेंड कर रहे थे, लेकिन आज का दिन आपके लिए काम आ रहा है। आज के दिन आप अपने काम में बिजी रहेंगे। मानसिक तौर पर तो तनाव आपके मन में रहेगा, कुछ चलता रहेगा दिमाग में, लेकिन आप अपना काम पूर्ण तरीके से करेंगे। तो दोनों तरफ से मिला जुला दिन आपके लिए। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों का मुझे दिखाई दे रहा है कोई तकरार, कोई विवाद आपका हो सकता है, कोई विवादों में आप फंस सकते हैं, या कहते हैं ना कि कोई विवाद आपके पास लेकर आया जिसमें आपका कोई रोल नहीं था और उसमें आप पड़ गए और आपका पूरा दिन बीत गया। तो आज का दिन मुझे लगता है किसी के भी विवाद में पड़कर आज का दिन आप सुलझाते समझाते ही आपका दिन मिथुन राशि वालों बीतेगा। बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि की बात करें तो आज का दिन आप आ, मुझे दिखाई दे रहा है किसी षड्यंत्र का, किसी पॉलिटिक्स का शिकार हो सकते हो। तो कर्क राशि वालों सोच समझकर डिसीजन लीजिए, सोच समझकर अपनी चीज़ें लोगों से शेयर कीजिए, क्योंकि आप जिससे जो चीज़ शेयर कर रहे हैं उसका आपको नुकसान हो सकता है। तो अपनी बातें सोच समझकर दूसरों के साथ बताइए, सोच समझकर शेयर कीजिए, यही आपके लिए आज की एडवाइस। बात करते हैं सिंह राशि की। तो नौकरी में कुछ कष्टकारी समय है आज का। आज कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि कुछ कटु शब्द आपसे बॉस बोल सकता है। आज आप अगर कोई व्यापार करते हैं तो व्यापार में आपका कोई ग्राहक आपका सामान वापस दे सकता है। कोई इस तरीके के वर्ड्स आपको बोल सकता है कि जिससे आपको दिल में दुख हो सकता है। तो मुझे ऐसा दिखाई देता है कर्क राशि वालों, थोड़ा सा सावधान, थोड़ा सा दिन आपके लिए नेगेटिव एनर्जीज वाला रहेगा। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि की बात करें तो नौकरी में कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव टाइम आता हुआ नजर आ रहा है मुझे, और ऐसा भी दिख रहा है कि आप जो काम करेंगे, जो काम हाथ में लेंगे वो पूरा करेंगे। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों की बात करें तो दिल और जान लगा कर काम करेंगे आज किसी भी काम में, आप पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देंगे। कन्या राशि वालों, आप आज का दिन आपका काम में जाएगा और हंड्रेड परसेंट देंगे। रिजल्ट और धन दोनों बहुत अच्छा आपके लिए दिखाई दे रहा है। बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि की बात करें तो जीवन में ये समय आपको बहुत मेहनत करवा रहा है।
ये जो टाइम आपकी लाइफ में अभी फ़िलहाल चल रहा है या आज का जो दिन है, आज के दिन की बात करूं तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है आज का दिन काफ़ी मेहनत करते हुए नज़र आ रहे हो और मेहनत का आपको फल भी मिलेगा। जो आज का दिन आप मेहनत कर रहे हो उसका फल आपको आगे आने वाले टाइम में मिलेगा, लेकिन मिलेगा ज़रूर। तो मेहनत करते जाइए, सोचिए नहीं। वृश्चिक राशि की बात करते हैं तो पति पत्नी के बीच में कुछ नाराज़गी हो सकती है। पति पत्नी एक दूसरे से या तो बात नहीं करेंगे या होता है ना कुछ डिस्टेंस, कोई उधर बैठा है तो कोई उधर बैठा है, इस तरीके की नाराज़गी मुझे दिखाई दे रही है। लेकिन ये मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि ये ज़्यादा टाइम तक नहीं है। आज का दिन ऐसा है तो आज का दिन आपका नाराज़गी भरा वृश्चिक राशि वालों। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि की बात करें तो आप अपनी शर्तों पर ज़िंदगी जिएंगे। आज आप अपने आसपास के लोगों को पूरी तरह कन्विंस करेंगे कि जो आप कह रहे हैं वही सही है। तो धनु राशि वालों थोड़ा सा अपने आप को मोल्ड करके चलिए, थोड़ी सी चीज़ों को लोगों को समझकर भी चलिए जो आपके आसपास है, लेकिन आप अपनी शर्तों पर आज का दिन पूरा जिएंगे। जो आपको करना है वो आज आप करेंगे। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों की बात करें तो आज आप पैसा कमाने के साथ-साथ आप लोगों से जुड़े रहेंगे, लोगों से मिलेंगे भी। पैसा तो कमा ही रहे हैं मकर राशि वालों, लेकिन लोगों से भी जुड़ेंगे, लोगों को भी इंपॉर्टेंस देंगे, रिश्तों को भी इंपॉर्टेंस देंगे। आज का दिन आपका लोगों के बीच बीतता हुआ नजर आ रहा है। बात करते हैं कुंभ राशि की। तो मुझे दिखाई दे रहा है कुंभ राशि वालों के जो बॉस हैं वो आपसे खुश रहेंगे। आज का दिन आपके लिए बड़ी प्रशंसा हो सकती है। आज का दिन आपको लोग बड़ा इंस्पायर कर सकते हैं आज आप किसी को, और आज आपको लोग बहुत आपकी प्रशंसा करते हुए नजर आ रहे हैं। बात करते हैं हमारी आखिरी राशि यानी कि मीन राशि। तो मीन राशि वालों के मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है सारे ही विशेष कार्य आज के दिन पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं। मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आप मन से बहुत खुश हैं और भक्ति भाव में अगर आपने थोड़ा सा ध्यान और लगा लिया आज का दिन तो जो थोड़ी बहुत अड़चने हैं वो भी निकल जाएंगी और आज का दिन आप पूरा लाभ उठा पाएंगे। तो ये रहा बारह राशि बारह राशिफल का आज का राशिफल बारह राशियों का। और मैं आपसे फिर जुड़ूंगी, फिर मिलूंगी अगली राशि के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।